दंतेवाड़ा के भाजपा विधायक रह चुके दिवंगत भीमा मंडावी की बेटी का वीडियो सोशल मेडिया पर खूब वाइरल हो रहा है जिसमें दीपा मंडावी ने भाजपा के टिकेट वितरन पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि मेरे पापा के बलिदान की कोई कीमत नहीं रही उनके बलिदानों को भाजपा के पदाधिकारियों ने क्यों नजर अंदाज कर दिया आखिर क्या कहमी रह गई थी बतादे की विधाएक भीमा मंडावी लोगसभा चुनाओ के दौरान नकसली विस्पोर्ट में मारे गए थे नमस्कार मैं दीपा मंडावी सर्गिय भीमा मंडावी की बेटी आज मैं इस लीडियो के मातल से हुमारे भाजपा पार्टी के सभी कारे करताओ एवं मेतां से ये पूछना चाहती हूँ कि पार्टी ने मेरी मम्मी स्रीमती और जस्वी भीमा मंडावी को विधान सभा की टिकेटना देकर मेरे पापा के बलिदान को पीशब किया है भले ही मेरी मम्मी राजनीती में नहीं है पापा के जाने के बाद उन्होंने राजनीती में कदम रखा लेकिन आज भी मेरे परिवार के हर सदस्य में इस पार्टी को लेकर वही सम्मान है जो मेरे पापा के अंगर दे मेरे पापा ने इस पार्टी के लिए अपनी जान दे ली उनके जाने के बाद हमें अपने कलका पता नहीं था फिर भी हमारे मम्मी ने हमें संभाला और इस पार्टी में मेरे पापा की जगा दे ली उसी सिध्धत के साथ जो मेरे पापा के अंदर थी हमारे दंतेवाडा के जनता के लिए और हमारी भाजपा पार्टी के लिए क्या मेरे पापा के बलिदान की कोई कीमत नहीं है आप सभी पार्टी वालों के सामने क्या मेरे पापा से कोई कमी रह गई जबकि आज भी जनता सिर्फ मेरे पापा को चाहती है और मेरे पापा के इसी आधियूरे कार्य को और उनके सपने को पूरा करने के लिए मेरी ममी पार्टी में आई थी, राजनीति में उनके कदम रखा था और मैं आज अभी हमारे पार्टी के सबही कारे करता हूँ एवं मेढे तां से यह पूछना चाहती हूँ मुझे मेरे इस सारे सवालों का जवाब चाहिए कि आप लोगों हमारे साथ ऐसा क्यों किया ऐसी खबरों में अपडेट रहने के लिए जुडरी स्फर्मर टाइम्स के साथ और मैं थी आपके साथ खुशी सुहेल इस वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब कीजे